इस देश के आम मर्दूरों के परिक पर लाख मारने की कोशिश भी गई है, इसकी बैकरेशन दो में लिड़ा करता हूं भर्सना करता हूं लोगो आज इस मुल्क के अंदर जो परिस्थिती है उससे आप लोग धरिवादी वाकिती आपको मालूम है कि आज देश के भीतर किस तरीके के हालाथ से इस देश के आम अवाम भूज रहे हैं मैं इस संबंद में कुछ अपनी बात रखूँ इसके कवर एक सच्चाई को आज हमारे सामने आई है उसके संबंद में एक बात बताना चाहता हूं दोस्तों यह कहां का न्याय है कि गाओं में एक चोड़ी हो और एक चोड़ पत्रा गया हो तो पूरे के पूरे गाओं को छोड़ कहां जाए कि इस बात को समझना चाहता हूँ कि आज पूरे देश के भीतर जिस तरीके से मजदुनों के उपर हमले हो अधिते नहीं कि इस बात को हमको समझना चाहता हूँ मैं यह नहीं कहता कि देश के भीतर अफ़ार नहीं होते हैं, मैं यह नहीं कहता कि अफ़ार के पीछे कुछ लोग जिन्मेबार नहीं हुए, लेकिन जिस तरीके से बिहार के लोगों को उनकी महनत मजदूरी के चलते, उनकी गरीबी और गुर्बत के चलते, अपमानिक दिया जगह जगह उनके साथ जिस तरीके से हिंसा की जाती है, जिस तरीके से उनके साथ मार्टिट को अर्जाम दिया जाता है, और बार बार या बार भार फैलाने की गोशिश की जाती है, कि बिहारियों की बज़ा से हमारा रोजी रोजगार छिन्रमा है, हमको इस चाजिस को समझन पड़ेगा यह परिस्थिति क्यों आई है आज हमारे देश के भीतर की आए दिन कमी महाराष्ट्रा में तभी खुजरात में तभी राजस्थान में तभी आसान में अलग अलग हीचों में हमारे प्रुदेश्मी लोगों की साथ भार्पित्ति जाती है इसके लिए हम सब्सक् कि बिहार के भीतर जो सरकारे बनी है उन सरकारों के बारा अगर इस देश के जो किसी की हालत है उसके अनुपात में लेकि बिहार की किसी को में मजबूत किया जाता है